Chanakya IAS academy में आप सभी का स्वागत है। आज हम जिस विषय पर बात करने वाले हैं वो काफ़ी चर्चा में बना हुआ है। विषय है कि जब कोई इंसान आत्महत्या करता है तो इसे कैसे ये साबित किया जाता है कि उसे उकसाया गया है, यानी कि किसी इंसान को आत्महत्या के लिए उकसाया गया है। 3 जून 2013 को मुंबई के जुहू स्थित अपने घर में एक्ट्रेस jiah khan का पंखे से लटका हुआ शव मिला था। पुलिस ने जिया के घर से 6 पन्ने का suicide नोट बरामद किया था, जिसमें उन्होंने sooraj pancholi को लेकर लिखा था, जो कि आदित्य पंचोली के पुत्र हैं। इसके बाद जिया की मां राबिया ने सूरज के खिलाफ आत्महत्या के लिए उकसाने का केस दर्ज करवाया। अब 10 साल बाद सीबीआई कोर्ट ने जिया केस में सूरज को बरी कर दिया है। कोर्ट ने कहा है कि सूरज के खिलाफ कोई मामला नहीं बनता। एनसीआरबी की 2021 की रिपोर्ट के अनुसार आत्महत्या के लिए उकसाने के मामले में सजा की दर 20% से भी कम है, जिसका कारण है कि इस तरह के आरोपों को साबित करना बेहद ही मुश्किल होता है। अब अगर बात करें कि इस केस में कोर्ट ने क्या कहा है, सीबीआई की स्पेशल कोर्ट ने उन्हें बरी करते हुए कहा है कि जिया अपनी ही भावनाओं में जकड़ कर रह गई थी, जिसकी वजह से सूरज को इस मामले में जिम्मेदार नहीं ठहराया जा सकता। जस्टिस ए एस सैयद ने कहा है कि जिया के अंदर खुदकुशी करने की प्रवृत्ति थी, वो सूरज के प्यार में पूरी तरह से डूब चुकी थी, इसीलिए इस रिश्ते से बाहर नहीं निकल पाई। कोर्ट ने जिया की मां राबिया पर टिप्पणी करते हुए कहा है कि जब मामला suicide का था ही नहीं तो उन्होंने पहली नज़र में इसे हत्या कैसे कह दिया। sooraj pancholi के खिलाफ जिस कानून के तहत केस दर्ज हुआ है वो आखिर क्या है? jiah khan suicide मामले में सूरज के खिलाफ indian penal code यानी कि आईपीसी के सेक्शन 306 के तहत केस दर्ज हुआ है। कोई व्यक्ति आत्महत्या करता है और उसे यदि किसी ने इसके लिए उकसाया है तो उसे कानून के जरिए दंड दिया जाता है। आरोप सिद्ध होने पर दोषी को अधिकतम 10 साल जेल और जुर्माना हो सकता है। आमतौर पर दोषी से वसूला गया जुर्माना मृतक के परिवारों को आर्थिक सहायता के तौर पर दिया जाता है। आईपीसी में आत्महत्या के लिए उकसाने वाले को लेकर सेक्शन 108 में विस्तार से बताया गया है। suicide के लिए उकसाना हो या उकसाने की साजिश में शामिल होना, ये सब कुछ भारतीय कानून में अपराध है। अंग्रेजों के समय में सती प्रथा को रोकने के लिए आईपीसी में इस कानून को शामिल किया गया था। विवाह और दहेज उत्पीड़न से जुड़े क्रूरता के मामले में इस कानून के तहत अधिकांश मामले दर्ज होते हैं। sooraj pancholi ने अपने ऊपर लगाए गए आरोपों पे क्या कहा है, तो एक्टर का कहना है कि jiah khan suicide case पर बरी होने से पहले और बाद में भी उन्होंने इस पे कई बयान दिए हैं। 2019 में एक इंटरव्यू में उन्होंने जिया suicide केस को लेकर कहा था कि मुझ पर लगाए गए सभी आरोपों की जांच के लिए मैं तैयार हूं।
मुझे कोई सहानुभूति नहीं चाहिए, मैं सिर्फ इतना चाहता हूं कि सुनवाई निष्पक्ष हो, चाहे वह मेरे खिलाफ जाए या पक्ष में। वहीं बरी होने के बाद सूरज ने सोशल मीडिया पर लिखा कि सच्चाई की हमेशा जीत होती है, भगवान से बड़ा कोई नहीं। किसी को आत्महत्या के लिए उकसाना कितना बड़ा अपराध है या कितना गंभीर अपराध है, तो आत्महत्या के लिए उकसाने के आरोप के तहत किसी को गिरफ्तार किए जाने पर उसकी जमानत सेशन कोर्ट से होती है। यह एक संज्ञेय यानी कि कॉग्निजेबल, गैर जमानती और नॉन कंपाउंडेबल यानी कि समझौता नहीं हो सकने वाला अपराध है। दरअसल कॉग्निजेबल अपराध में पुलिस अधिकारी को गिरफ्तारी के लिए कोर्ट से अरेस्ट वारंट की आवश्यकता नहीं होती। गैर जमानती अपराध में आरोपी को जमानत सिर्फ कोर्ट से ही मिल सकती है। नॉन कंपाउंडेबल अपराध में कोई शिकायतकर्ता अपनी शिकायत वापस नहीं ले सकता। इसमें आरोपी और शिकायत करने वालों में कोई समझौता नहीं हो सकता। सुप्रीम कोर्ट में इस तरह के फैसले पहले भी आए हैं। पूर्व के फैसलों में कहा गया है कि आत्महत्या के लिए उकसाना जघन्य और गंभीर अपराध है। ऐसे मामले समाज पर गंभीर प्रभाव डालते हैं। इनमें अपराधी और शिकायतकर्ता या पीड़ित परिवार के बीच समझौते से मामले को रद्द नहीं किया जा सकता है। क्या jiah khan को आत्महत्या के लिए उकसाया गया था और क्या ऐसा करना हत्या के समान है? तो नहीं, सीबीआई कोर्ट ने कहा है कि jiah khan को आत्महत्या के लिए उकसाने के कोई ठोस साक्ष्य नहीं मिले हैं। सुप्रीम कोर्ट ने उन्नीस सौ सत्तानवे में एक फैसले में कहा था कि भले ही आरोपी की मंशा किसी व्यक्ति को आत्महत्या के लिए उकसाने की हो, इसे हत्या नहीं माना जा सकता। दोनों मामले में मंशा एक ही है कि उस व्यक्ति की मौत होनी चाहिए, इसके बावजूद इसे हत्या नहीं माना जा सकता। दोनों अलग-अलग अपराध माने जाएंगे, इसे हत्या नहीं कहा जाएगा। इसे एक उदाहरण से समझते हैं कि ए ने बी को उकसाया और बी ने आत्महत्या कर ली, तो ए पर उकसाने के आरोपों में ही केस चलेगा। अब इसी बात को एक अन्य उदाहरण से ऐसे समझिए कि ए ने बी को उकसाया कि वह सी को डी की हत्या करने के लिए उकसाए। अब इस केस में हत्या का मामला सिर्फ सी पे चलेगा, बी और ए पर सिर्फ उकसाने का ही आरोप लगेगा। कोर्ट कैसे तय करती है कि suicide करने वाले को किसी ने उकसाया भी है या नहीं? तो आत्महत्या के लिए उकसाने के किसी भी मामले में दो फैक्टर जरूरी हैं। पहला कि ये कि किसी ने आत्महत्या की हो, दूसरा ये कि किसी ने मंशा के तहत उसे आत्महत्या के लिए उकसाया हो। jiah khan suicide case की बात करें तो यहाँ जिया ने suicide किया था, लिहाजा पहला फैक्टर सही है। लेकिन दूसरे फैक्टर के तहत ये साबित करना जरूरी है कि सूरज ने ही जिया को ऐसा करने के लिए उकसाया था। सीबीआई कोर्ट ने तथ्यों की जांच करने के बाद देखा कि सूरज की मंशा क्या थी। क्या वह चाहता था कि जिया आत्महत्या कर ले? ये बात सबूतों और साक्ष्यों से प्रमाणित नहीं हो पाए।
इसलिए उसे दोषी नहीं माना गया। लेकिन कोर्ट किसी को मंशा को कैसे तय करता है, यानी कि कोर्ट कैसे तय करता है कि किसी आदमी की मंशा क्या है? सुप्रीम कोर्ट ने इस मामले में कहा था कि किसी ने कह दिया कि जाओ मर जाओ और वह व्यक्ति मर गया तो इसे आत्महत्या करने के लिए उकसाने का दोषी नहीं माना जा सकता। इससे साफ है कि किसी को गुस्से में या झल्लाहट में कुछ कह देना आत्महत्या के लिए उकसाना नहीं है। इस तरह के मामले में किसी आरोपी को दोषी नहीं ठहराया जा सकता। ऐसे मामले में आरोपी की मंशा देखी जाएगी, उसका सामान्य बर्ताव देखा जाएगा। यदि हमेशा वह इसी तरह के शब्दों को बोलता रहा हो तो उसे दोषी नहीं माना जाएगा। इसके साथ ही आज का हमारा टॉपिक यहीं पर कंप्लीट होता है। हम फिर मिलेंगे एक नए टॉपिक के साथ। आप हमारे यूट्यूब चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करें। Thank you so much. Don't forget to like, share and subscribe to our channel and press the bell icon to never miss an update.